आज मनिपूर के दोरे पर रसम के मुख्य मंत्री और पुर्वोत्र के बीजेपी के सबसे बड़े चेहरे हिमंद बिस्व सर्मा है साफ है बीजेपी यहां हो रहे ही लगातार हिंसा के सियासी सुलह पर हर संभव कवायत करने में जुटी है इसी सिल्सले में आज हिमंद बिस्व सर्मा यहां पहुँचे है मनिपूर में हुई हिंसा के मामले में सीवी आई ने छे अलग लग एफाया दर्च की है और जांच के लिए साइटी टीम का भी गठन किया गया इस बीच कल एक बड़ी खबर आई कि मनिपूर में बड़े पैमाने पतबादले किये गए 11 आई पिएस और कई आई एस अधिकारियों के तबादले हुए माना जा रहा है कि बीते दिन यहां हिंसा के बाद यह कारवाई की गई वहें कल सुबह यहां के होकेन गाउं में संदिक दुगरवादियों ने हमला किया जिसमें तीन लोगों की मौत हो गई दो लोग घायल हो गए सौरब गुपता है हमारे साथ इस बामले में जादा बात करने के लिए सौरब आसाम के मुख्यमंत्री का वहां होना कितनी उम्मीद जगाता है देखे आसाम का मुख्यमंत्री का मनिपूर में होना एक बहुती मैट्पून बात है क्योंकि वो नेडा के कन्वीनर भी है नेडा मतलब 39 डिवेलप्मेंट अथारिटी और हाजपा के लिए वो एक चीफ स्ट्राटीजिस्ट है 39 के लिए कोई भी समस्या हो तो हिमंत्र बिश्चा सर्मा का एक स्ट्राटीजिस्ट के हिसाब से एक बहुती एहम भूमिकार है और इस मामले में जब ये परिस्थिती सुधारने में समय लग रहा है और हिंसक घटना की खबरे अभी भी आ रहे हैं इस सिल्सिले में मनिपूर जाना हिमन कमेसा सर्मा का और बिरेन सिंग के साथ मुलाकात करना उनके जो विधाय के उनके साथ मुलाकात करना और और बाकी भी मुलाकात करेंगे वो लोगों से तो इन सारे चीजों में एक प्राजनेतिक सल्यूशन निकालने की एक कोशिश है ये सिमन तब इस सर्मा आए है मनिपूर में मुक्षे मंत्री के साथ जो उनका मीटिंग सा वो खतम हुआ है अब और कोई लोग से मिलेंगे लेकिन जो पिछले चौबे से अर्टालेज घंटे की घटनाएं है उसको उसको नज़र लगते हुए जरूर मनिपूर की सिटी अभी यह नहीं कहा जा सकता है कि नॉर्मल्सी के तरफ गया है हिंसक घटना में कमी जरूर आये हैं बंदू के लोग तोपती हैं कहीं सारे जगव पे आम लेकिन इस वक्त अभी यहां पे जो सिटी है वो नॉर्मल्सी के तरफ नहीं पूरी तरीके से जा पाया है और हिमन्तब इससर्मा का एक पुलिटिकल सिल्यूशन ढूंडने का जो ग्राउंड वर्क है वो जरूर हिमन्तब इससर्मा कर सकते हैं अमिर्शा जो चेंद्रिय अग्रायमंत्री है उनका भी मानीपूर वापस आने का संभादना है उन्होंने खुद कहकर गया है कि वो वापस आएंगे इसके पीछे के कोई खास वजह परफॉर्म नहीं कर पाए क्या थी इसके पीछे की वजह देखे परफॉर्मंस उतनी यहां पर इस वक्त परफॉर्मंस से ज्यादा जो एहम विशह है वो यह है कि एक ऐसी स्थिती लाना जहां पर सिक्यूरिटी के हिसाब से एक राजनेटिक सल्यूशन की बात किया जाए अब जब अड्मिनिस्टेशन में भी और एक जो मनिपूर के जो सरकार है वहां पर भी एक तरीके से दो गुट के बीच में एक मतबेद है और केंडिया जो सरकार है उनका यह है कि एक न्यूट्रल अड्मिनिस्टेशन बिठाकर जो सबसे बात करे या सब जगा पहुँच पर नजर नखते हुए यह जो सारे टांसफर्स है वो क्या गया है ऐसे अनुमान क्या जा रहा है